जय बोलो देवादिदेव 1008 श्री भगवान महावीर स्वामी की
जय जय जय।
अहिंसा परमो धर्म की
जय जय जय।
परम पूज आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की
जय जय जय। बोले परम पूज्य मुनि श्री प्रमाण सागर जी महाराज की। बोले परम पूज्य मुनि श्री हरे सागर जी महाराज की। नमस्कार।
आज तप कल्याणक है। कल आप सब लोगों ने भगवान के जन्म का जश्न मनाया और आज भगवान अपने जन्म को सार्थक करने के लिए वन की ओर प्रस्थान करेंगे। आज मध्याह्न में भगवान के दीक्षा कल्याणक की उस संपूर्ण विधि को आप सब देखेंगे। पहली बार देखेंगे ऐसा तो नहीं है, पहले भी अनेक बार देख चुके और आज भी देखेंगे। पर मैं चाहता हूँ आज आप ना देखें। महाराज ना देखें, हाँ आज देखें नहीं तो क्या करें? नहीं आए, आए। दीक्षा कल्याणक को देखे नहीं, दीक्षा कल्याणक का अनुभव करें। और जब आप उसे महसूस करेंगे तो आपके जीवन में एक बड़ी घटना घटेगी। वह घटना जो कभी प्रभु परमात्मा के अंतस में घटी। कुछ सवाल आज के संदर्भ में आप सबके बीच उपस्थित रख रहा, कर रहा हूँ और उन पर ही चर्चा। सबसे पहली बात, आप देखेंगे भगवान आज दीक्षा लेंगे, तप ग्रहण करेंगे। सवाल, तप क्यों, तप क्या, तप कब और तप कैसे? इन चार बातों पर आज थोड़ी सी चर्चा करने का मन बन रहा है। आप सब जब कभी भी धर्म की बात आती है तो प्रायः लोग ये सोचकर धर्म करते हैं कि धर्म करने से दुख संकट दूर होगा। जिसके जीवन में दुख संकट ज़्यादा होता है वो उतना अधिक धर्म करता है। ऐसी लोक में धारणा भी है और मान्यता भी है। कई लोग ऐसे हैं, बोले हमें कोई परेशानी थोड़ी, हम काहे को धर्म करें, ऐसा लोग बोलते हैं।
उन लोगों को के सामने ये दृश्य उपस्थित करना चाहिए। भगवान के जीवन में किसी भी प्रकार का भौतिक कष्ट नहीं होता, किसी प्रकार का। तुम्हारा लिए तो कोई ना कोई बीमारी भी हावी हो जाती है, उनको तो कभी सिर में दर्द भी नहीं होता। उनके, उनके पुण्य का अतिशय इतना प्रबल होता है कि संसार की सारी सुख सुविधाएँ उनके चरणों में लुंठित होती है। उनका सब कुछ बड़े ठाट बाट का होता है। उनके वस्त्र, आभूषण और भोजन भी स्वर्ग से आते हैं। इंद्र उनके चरणों में किंकर की तरह सेवा करता है। आपने देखा ना, गर्भ में आने के पहले से ही इंद्र अपनी चाकरी कर रहा है, और न केवल चाकरी कर रहा, अपितु उस चाकरी में ही अपने जीवन को कृतार्थ महसूस कर रहा है। वो अंदर की भक्ति से प्रेरित होकर सब जिनके चरणों में नतमस्तक होते हैं, सुर नर खग सब असुर भी जिनके चरणों में नत शीश हों, जिनके जीवन में किसी प्रकार का अभाव नहीं, अल्पता नहीं, फिर भी दीक्षा क्यों? कभी मन में सवाल आया, भगवान को क्या कमी थी? मैं जब दीक्षित हो गया संघ में, 1993 में एक युवक मेरे पास आया जो कभी मेरे साथ पढ़ता था। आकर के उसने पहली बार मुझसे मिला एक लंबे अंतराल के बाद। मैं 84 में संघ में आया, 93 लगभग 9 साल का अंतराल। आते ही कहा, आप क्यों निकल गए, आपके पास क्या कमी थी? आप क्यों निकल गए, आपके पास क्या कमी थी? मैंने कहा, ये बताओ तुम्हारे पास सब, सब कुछ है? बोले, सब कुछ क्या महाराज, मेरे पास ये है वो है। उसने इस अवधि में अपने व्यापार कारोबार को काफ़ी लंबा चौड़ा बढ़ा दिया था। बहुत सारी चीज़ें गिनाई, ये है वो है। बोले सब कुछ है, बोले सब कुछ क्या होता है? जो कुछ है बहुत कुछ है। हम बोले बस तुम्हारे पास बहुत कुछ है, सब कुछ नहीं। मैं उस सब कुछ को पाने के लिए जो बहुत कुछ है उससे विमुख हुआ। सब कुछ को पाने के लिए जो बहुत कुछ तुमने जिन्हें बहुत कुछ मान रखा है, मेरे लिए वो ना कुछ थे, मैंने उन्हें छोड़ दिया। और मुझे मालूम है जब उसे छोड़ूँगा तभी अपने भीतर का जो सब कुछ है उसे पा सकूँगा। बात केवल इतनी है, एक व्यक्ति के हाथ में अगर कांच की गोलियाँ हों और सामने कंचन पड़े हैं तो कंचन को तभी ग्रहण किया जा सकता है जब कांच की गोलियों को फेंका जाए, हाथ खाली किया जाए। कांच की गोलियों को फेंका जाए, हाथ खाली किया जाए, और जब तक हाथ में कांच की गोलियाँ पड़ी रहेगी, हाथ कांच के गोलियों से भरे रहेंगे, तो कंचन को चुनने का मौका ही नहीं मिलेगा। तीर्थंकर भगवंतों के जीवन में भौतिक कष्ट का अभाव होता है, लेकिन वे जानते हैं, इस चीज़ को महसूस करते हैं कि मनुष्य के जीवन के दुख का कारण बाहर की सामग्री नहीं, अभाव और अल्पता नहीं, उसके मन में पलने वाले आशा और तृष्णा के भाव है, उसके मन में पनपने वाले राग और आसक्ति मूलक भाव है, जो उसके भीतर अनेक प्रकार के विकारों को जन्म देते हैं। और उन विकारों का शमन तभी होगा जब हम इन सब के व्यामोहों को त्याग कर तप में लगेंगे। अंदर के विकार, स्वर्ण पाषाण में सोना होता है, उस स्वर्ण पाषाण को जो सोने का ओर है, अयस्क है, उससे सोना निकालने के लिए क्या करना पड़ता है? क्या करना पड़ता है? उसको तपाना पड़ता है। जब उसे तपाते हैं, उसकी कालिमा किट्टिमा गल कर अलग निकलती है, तब शुद्ध सोना निखरता है। उसी तरह कोई साधक अपनी आत्मा को जब तप के आंच में तपाता है, अंदर के सारे विषय विकार कालिमा और किट्टिमा के रूप में बाहर निकल जाते हैं और शुद्ध आत्मा कुंदन की तरह निखर जाता है। वही आत्मा परमात्मा होता है। भगवान को उस परमात्मा से लगाव था, अपने अंदर के परमात्मा तत्व को अभिव्यक्त करना था, इसलिए उन्होंने कहा ये सब विकार है, ये सब उलझाने वाले हैं, ये शांति देने वाले नहीं हैं, ये सुविधा दे सकते हैं। मन की आकुलता का शमन तभी होगा जब मैं अपने आप को सारे विषय विकारों से मुक्त करके अपनी आत्मा में रमूंगा। और जिसे आत्मा में रमना है उसे लिए, उसके लिए तप अंगीकार करना जरूरी है। ये तो रास्ता के रास्ते की बाधाएँ हैं, रुकावटें हैं जो हमें रोकती है। भगवान को जिस दिन इसका आभास हुआ वो निकल गए। उन्हें समझ में आ गया ये सत्ता, ये साम्राज्य, ये संबंधी, ये शरीर सब नश्वर है। आज है कल रहे न रहे, यदि कोई शाश्वत तत्व है तो वह मेरे भीतर का आत्म तत्व है, मुझे उसे ही हासिल करना है। अब तक मैं इनमें मुग्ध होकर अपने स्वरूप को भूला था, आज मुझे अपने स्वरूप का बोध हुआ और ये समझ में आ गया कि जीवन को आगे बढ़ाने के लिए इनमें उलझना नहीं है, स्वरूप में डूबना है और उसके लिए मोह को त्यागना होगा। भगवान दीक्षा के लिए आगे बढ़े। सभी तीर्थंकर भगवंतों ने दीक्षा ली। एक बार एक भाई ने कहा, महाराज कोई ऐसा शॉर्टकट नहीं है कि बिना दीक्षा के केवल ज्ञान हो जाए? हम्म? है ना, आप लोग तो शॉर्टकट ही खोजते हैं। बिना दीक्षा के केवल ज्ञान हो जाए ऐसा कोई शॉर्टकट नहीं है। मैंने कहा वो शॉर्टकट उस दिन हो जाएगा जिस दिन बर्तन को तपाए बिना दूध तपाने की प्रक्रिया आ जाए। बताओ, बर्तन को तपाया जाता है कि दूध को? किसको तपाते हैं? दूध तपाते हैं कि बर्तन? बोलो तो। हे भगवान, किसको तपाते आप? दूध तपाते कि बर्तन? हाँ, गलत। बर्तन को तपाते हो, अकेले बर्तन रखते हो गैस पर। क्या तपा रहे? क्या सोच करके गैस पर आप अपनी टोपी के रखते हो? दूध तपाना है, है ना, दूध तपाना है। तो किसको तपाना है? दूध को। और तप क्या रहा है? दूध को तपाने के लिए बर्तन को तपाना ही पड़ता है। लक्ष्य बर्तन को तपाने का नहीं है, पर दूध को तपाने का इसके अलावा और कोई दूसरा माध्यम नहीं है। पहले बर्तन तपता है, बाद में दूध तपता है। उद्देश्य दूध को तपाना है, बर्तन को नहीं। और दूध को भी क्यों तपाते? ना तपाओ। अरे महाराज, दूध को नहीं तपाएँगे तो दूध फट करके बेकार हो जाएगा, इसलिए दूध को तपाना पड़ता है। तो बस मैं यही कह रहा हूँ, आत्मा को नहीं तपाओगे, आत्मा भी फट जाएगी, उसमें विकार आ जाएगा, विकृति भर जाएगी। उस आत्मा को तपाओ। अभी तुम सब फटे दूध की भांति हो।
जब तपना शुरू करोगे तब तुम्हारी आत्मा की सुरक्षा होगी और तब अपनी विकृति का शोधन करके अपनी वास्तविक प्रकृति को उद्घाटित करने में समर्थ हो सकोगे। तो तप करने का प्रयोजन शरीर को तपाना का नहीं है, अपने आत्मा की विकृतियों को मिटाना है और उसके लिए यही एकमात्र रास्ता है। तीर्थंकर भगवंतों ने भी ये बता दिया, भैया काया में सुख नाही, माया में सुख नाही। काया और माया के मोह से मुक्त होकर जब तुम अपने में डूबोगे तभी सच्चे सुख को प्राप्त कर पाओगे। इसलिए उन्होंने दीक्षा का मार्ग चुना। हम सबको बता दिया कि मार्ग तो यही है। और वर्षों तप किए। आदिनाथ भगवान ने कितने दिन तप किए पता है? कितने दिन मालूम है आप लोगों को? हाँ, एक हजार वर्ष तक। कल पता लगेगा। एक हजार वर्ष क्या होता है? कौन कर रहा है तप? जिसकी ध्रुव सिद्धि है। इस भाव में मोक्ष जाना पक्का है। जो तीर्थंकर हैं, जिनके तीन कल्याणक हो चुके, चौथा पांचवा होना है, जिनका कल्याण सुनिश्चित है, जो जगत तारक बन करके जन्मे, वे भी एक हजार वर्ष तक तप कर रहे हैं। क्यों? आत्मा की शुद्धि का इसके अतिरिक्त और कोई दूसरा मार्ग ही नहीं है। उनकी दृष्टि में शरीर होता तो वे अपने अयोध्या में ही रमे रहते, राज वैभव को ही भोगते रहते, कोई रोकने टोकने वाला भी नहीं था। जबरदस्त पुण्य था, लेकिन कहते नहीं, ये पुण्य कब धोखा दे दे कोई पता नहीं, इसलिए पुण्य के भरोसे मत रहो। पुण्य के भरोसे जीने वाला भाग्यवान हो सकता है, पर आत्मा के भरोसे जीने वाला भगवान बनता है।
भाग्यवान बनना कोई बड़ी बात नहीं है। भगवान भाग्यवान थे ना? थे कि नहीं? बोलो। भगवान भाग्यवान थे और जिन्हें भगवान का सानिध्य मिला वे भी भाग्यवान बन गए। पर भगवान ने कहा इस पे भरोसा मत रखो, क्योंकि कब भाग फूट जाए भरोसा नहीं है। पुण्य धोखेबाज है, मौके पर धोखा देता है, इसे छोड़ो। और ये उलझाने वाला है, आकुलता देने वाला है, इससे मुख मुंह मोड़ो। और उन्होंने फिर भाग्यवान बनने की जगह भगवान बनने का रास्ता अंगीकार किया और निकल गए। एक हजार वर्ष तक निरंतर तप किया। क्यों किया? अंतरात्मा के शोधन का और कोई दूसरा रास्ता नहीं है। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? आ? हमारे भगवान इतने तपस्वी, तपस्या का मार्ग बताने वाले, तुम्हारे गुरु इतने तपस्वी, तुम्हारे शास्त्र में तप का वर्णन, और तुम कहाँ? तुम्हारे सामने तो तपस्या की बात आते ही समस्या खड़ी हो जाती है, है ना? क्या करे? ये किसका लक्षण है? यही मोह और अज्ञान है। इससे चित्त मोड़ना होगा। आज तय करो भगवान की इस दीक्षा कल्याणक की घड़ी में कि मैं अपने नरभव को व्यर्थ नहीं करूंगा। अपने इस नरभव को पाकर मुझे सार्थक बनाना है, शक्ति के अनुरूप तप त्याग का रास्ता अंगीकार करना है और धर्म पथ पर चलते हुए अपनी आत्मा का उद्धार करना है। ये भाव अंतर में जग गया ना, तो ये पंच कल्याणक फल गया। कई लोग कहते हैं हमें पंच कल्याणक फल गया, बोले क्या हुआ? बोले हमारा धंधा चल गया। कई ऐसे लोग भी, महाराज जब से हम पंचकल्याणक में भाग लिए और उसके बाद तो ऐसा भाग जागा कि सब रुके काम फटाफट हो गए, धंधा भी चल गया। अरे भाई, धंधा तो अनंत काल से चलाते आ रहे हो, सच्चे अर्थों में इसे, इसका फल चाहते हो, फल पाना चाहते हो तो अपने भीतर झांक कर देखो और उसके लिए अपना रास्ता खोलो। ये मार्ग है। अगर घर में ही मोक्ष मिल जाता तो आप लोग कहते हैं ना, जो संसार विशेष सुख होता तीर्थंकर क्यों त्यागे, काहे को शिव साधन करते संयम सो अनुरागे। कितना बड़ा सवाल है।
पर तुम लोगों का हाल उल्टा है। भगवान ने जो छोड़ा तुम उसी को बटोरने में लग जाते हो। अभी दीक्षा कर लेने के बाद भगवान के वस्त्रों को लूटने के लिए लोग टूट पड़ेंगे। वो तो छोड़ दिए जिसे जड़ और बेकार समझकर तुम उसी को पकड़ोगे, है ना? अरे सच्चे अर्थों में तुम भगवान से कुछ पाना चाहते हो तो उनके मार्ग को पाओ। जो भगवान के मार्ग को पाता है वो एक दिन भगवान बन जाता है। वो दृष्टि होनी चाहिए। आचार्य कुंदकुंद कहते हैं, न भी सिद्धई वत्थयरो जय भी होई तिथैरो नग्गो भी मोक्ष मग्गो शेषा अमग गया सब्बे। जब तक तुम दीक्षित नहीं होगे सिद्धि नहीं होगी। वस्त्रधारी को मुक्ति नहीं होती, चाहे वे तीर्थंकर भी क्यों न हो। निर्वस्त्र निर्गंथ मुनि ही मोक्ष मार्ग को अंगीकार करता है। नग्गो विमोक्ष मग्गो, यही एकमात्र मोक्ष मार्ग है। बाकी शेषा मग्ग गया सब्बे, से सब अमार्ग है, उन्मार्ग है। उस उन्मार्ग से अपने आप को मोड़ो और भगवान के पथ पर चलो तो जीवन धन्य होगा। तो जीवन को कुंदन बनाने के लिए तप करना जरूरी है। अपनी आत्मा की क्षमता को जगाने के लिए तप करना जरूरी है। अपने दोषों और दुर्बलताओं को दूर करने के लिए तप करना जरूरी है। अपने विषय विकारों को मिटाने के लिए तप करना जरूरी है। समझ में आ रही बात? तप करना जरूरी है कि नहीं है? है। किसके लिए? किसके लिए? अगर तप करना जरूरी है तो तुमने तप करने की कोई तैयारी की है कि नहीं? महाराज अभी तो तपस्या ही हो रही है। देखिए ना, हम लोग इतनी गर्मी में बैठे हैं, बिना खाए पिए, ढेर सारे नियम दे दिए गए हैं। ये सारे नियमों के साथ रह रहे, ये तपस्या नहीं है। हाँ, ये तपस्या है, पर यही तपस्या नहीं। तपस्या क्या है? जब कभी भी हम लोग तप की बात करते हैं, हमारी दृष्टि केवल शारीरिक तप पर केंद्रित हो जाती है। भोजन पानी का त्याग करना, उपवास आदि करना, भूख प्यास की वेदना को सहना, शारीरिक कष्टों को सहना तप की श्रेणी में आते हैं, लेकिन ये तप का बाहरी रूप है। असली तप क्या है? असली तप क्या है? हर स्थिति में मन की प्रसन्नता को टिकाए रखना।
मन प्रसादम सौम्यतम शौचम इंद्रिय निग्रह तवो मानस मुच्यते। मन की प्रसन्नता, स्वभाव में सौम्यता, इंद्रियों का निग्रह, हृदय की पवित्रता, ये एक प्रकार का तप है। अपने आप को विषय विकारों से मुक्त करो। हर स्थिति में मन की प्रसन्नता को टिकाए रखने का अभ्यास करो, ये तप हो जाएगा। अभी मैंने कहा तप हमारी चेतना को निखारता है, तो आप जिस माध्यम से भी तप करेंगे आपकी चेतना निखरेगी, उसमें निखार आएगा। वो निखार चाहिए तो तप कीजिए। अब मैं आपको बोल रहा हूँ, खा-, उपवास करके तप करना आपको कठिन लगता है, लगता है, लगता है कि नहीं लगता है? खा पी करके तप करने को तैयार हो? बोलो बोलो, है ना, तैयार हो? चलो, किसी व्यक्ति ने आपसे कोई कटु शब्द बोल दिया, उस समय उसे सुनकर अनसुना करने के लिए आप तैयार हो? बोलो। किसी ने कोई कटु शब्द कहा, ऐसा शब्द जो हृदय को बीध जाए, मन क्षुब्ध हो उठे, लेकिन आपने सुना और अनसुना किया, उसे नजरअंदाज किया, ये तपस्या हुई कि नहीं हुई? बोलो। आपने नजरअंदाज कर दिया, क्या हुआ? आपके कर्म झरे कि नहीं झरे? झरे। आप ऐसा कर सकते हो? महाराज भोजन करते समय कुछ खटपट हो जाए तो थाली छोड़ देते हैं, गुस्सा नहीं छोड़ पाते हैं। यानी उपवास करना तुम्हारे लिए सरल है, गुस्सा छोड़ना तुम्हारे लिए कठिन है। बस मैं यही कहता हूँ, यही उल्टा तप है। उपवास करो अति उच्च, उत्तम है, पर कदाचित उपवास न कर पाओ तो कम से कम क्रोध से तो अपने आप को बचाओ। आजकल सब लोग रोना रोते हैं, अब हमारे शरीर के बस का ही नहीं, हम क्या करें क्या करें। मत करो कुछ, शरीर को ज़्यादा कष्ट मत दो, पर मन को तो साधना शुरू करो।
जिस अधिक सहनशीलता आती है, समझना वो उतना अधिक तपस्वी है। सहनशील बनो, सहिष्णु बनो, उदार सोच के धनी बनो, ये तुम्हारे भीतर एक तपस्वी का रूप निर्मित करेंगे। फिर जीवन में कोई कठिनाई नहीं होगी। कोई भी समस्या आएगी तुम उसे तपस्या में बदल दोगे। रास्ता अपने आप प्रशस्त होगा। इच्छा के निरोध का नाम तप है, आप लोग सुनते हैं ना। भगवान ने उसी इच्छा से मुक्ति के लिए तप का मार्ग अंगीकार किया। हम उसी तरह तप के मार्ग को अंगीकार करते हुए आगे बढ़ते चले, आगे बढ़ते चले, जिसके बल पर अपने जीवन को कृतार्थ किया जा सके। तैयारी करें शारीरिक, वाचिक और मानसिक तप की। भगवान आज दीक्षा लेंगे। मुझे पता आप लोगों में कोई भी दीक्षा के लिए तैयार नहीं है, पर ये मान करके चलना, जब भगवान बिना दीक्षा के नहीं तरे तो तुम कैसे तरोगे। रास्ता तो यही है। अब बात अलग है कि अभी और 150 भव संसार में रमना हो तो अभी बात नहीं आए। 150 भव भी मैंने उदारता से कहे, जो धर्म से विमुख होता है वो अनंत सागर में गोता लगाता है, और जो जिन धर्म की शरण आता है वो शीघ्र भव सागर से पार हो जाता है। पार होना है तो धर्म की जहाज पर सवार हो जाओ, जिससे भव पार हुआ जा सके, और कोई दूसरा रास्ता नहीं है। कब करे, कब करे महाराज जी? अब करेंगे जब सब काम हो जाएंगे, सारी दुनियादारी निपटा लेंगे तब करेंगे। तो दुनियादारी को निपटाते निपटाते खूब खुद ही निपट जाओगे तो कब करोगे? बोलो, कब करना, कब करना? बुढ़ापे में। एक बार एक युवक आया मेरे पास, तो लोगों ने बोला महाराज जी इसको कुछ प्रेरणा दीजिए, थोड़ा धर्म कर्म करे। मैं उसकी तरफ देखा, उसने कहा महाराज बुढ़ापे में देखूंगा। मैंने कहा गारंटी है तू बुढ़ापा भी देखेगा? बुढ़ापे में देखूंगा तो इस बात की पक्की गारंटी है कि तू बुढ़ापा भी देखेगा? कोई भरोसा नहीं कि बुढ़ापा देख पाए या न देख पाए। कब करना? जब समझ में आ जाए तब करना, उसके लिए समय की प्रतीक्षा करना बेमानी। धीरे धीरे ही सही आगे बढ़ने का उल्लास जगाइए।
तब मुझे बहुत आश्चर्य होता है जब हम एक तरफ इतने त्याग तप की बातें करते हैं और दूसरी तरफ ऐसे समारोहों में आने वाले लोग भी खाने पीने में इतने मशगूल हो जाते हैं कि पूरा दिन उसी में निकाल देते हैं। हाँ, जब भोजनशाला खुल जाए तो फिर बाकी सब छूट जाए, चलेगा। और देखो वहाँ कहीं भी जाओ ना आप, तो वहाँ थोड़ा उन्नीसा बीसा हो जाए तो पचा नहीं पाते, आप तो बराती बन जाते हो, है ना। आए किसके लिए? धर्म करने के लिए। और कर क्या लेते हैं? अधर्म। मानसिकता को बदलना चाहिए। जब तक हमारी भोगवादी सोच बनी रहेगी तब तक धर्म पथ पर सही तरीके से बढ़ पाना संभव नहीं है। सोच को बदलना है, चिंतन की दिशा को बदलना। आज आप देखेंगे नीलांजना के नृत्य को देखते देखते उसकी होने वाली आकस्मिक मृत्यु से प्रेरित होते हुए भगवान एक पल में राजपाट वैभव छोड़ेंगे। और तुम ना जाने कितने को शमशान पहुंचाए पहुंचाए। पहले तो थोड़ा शमशानी वैराग्य भी होता था, अब तो शमशान में भी राग रंग चलने लगे। वहाँ भी दुनियादारी की बातें, वहाँ भी लोग हंसी मजाक करने लगे। यानी लोगों का चित्त बड़ा संवेदनहीन होता जा रहा है। वे अपने जीवन के प्रति घोर लापरवाह होते जा रहे हैं। ऐसा करके वे ये नहीं समझ पा रहे हैं कि मैं अपने साथ कैसा अनर्थ कर रहा हूं। इस लापरवाही से आगे आना होगा, इसे मिटाना होगा, जिससे अपने जीवन के पथ को अंगीकार किया जा सके और अपने जीवन के क्रम को आगे बढ़ाया जा सके। मन में भाव जगाइए और दृढ़ता लाइए कि मुझे आगे बढ़ना है, मुझे आगे बढ़ना है, मुझे आगे बढ़ना है। व्रत संयम के रास्ते पर आगे बढ़ गए तो आज नहीं कल भवांतर में तुम्हारा उद्धार होगा। ये मनुष्य पर्याय बहुत दुर्लभता से मिली है। इस पर्याय को पाकर यदि तुमने इसे यूं ही खो दिया तो तुमसे बड़ा नादान और अभागा इस संसार में कोई दूसरा नहीं होगा। इत्यति दुर्लभ रूपाम बोधिम लब्ध्वा यदि प्रमादी स्यात् संसति भीमारण्ये भ्रमति वराको नरः सुचिरम। इस दुर्लभ मनुष्य पर्याय को प्राप्त करके जो आलसी बन जाता है, प्रमादी हो जाता है, वो संसार के इस भयानक वन में दीर्घ काल तक भटकने के लिए अभिशप्त हो जाता है। हमने भव भव में दुख सहा, भटके हैं, न जाने कितने कितने प्रकार के दुखों का पात्र हमें बनना पड़ा है। चार गति और चौरासी लाख योनियों में हमने केवल जन्म और मरण के दुख सहे हैं। उन दुखों का अंत करना है तो एक ही रास्ता है, वो भगवान का रास्ता है। भगवान के रास्ते पर चलेंगे तो हमारा उत्थान होगा, और केवल भगवान की जय जयकार करते रहेंगे तो इसी जमात में बैठे रहेंगे, आगे बढ़ने का अवसर खो देंगे। वो अवसर हमारे भीतर घटित हो और हम खुद को आगे बढ़ाने के लिए उत्साहित हो सके, ये पुरुषार्थ अपने भीतर घटना चाहिए। ये पुरुषार्थ घट जाए तो जीवन का बेड़ा पार हो सकता है। हम अपने आप को आगे बढ़ाने में समर्थ बन सकते हैं। निरंतर सतत हमें इसी रीति से आगे बढ़ने का भाव बना करके चलना चाहिए कि बस चलना है, चलना है, चलना है, तब हमारे जीवन में कुछ सार्थकता होगी। आप लोग सुनते तो बहुत हो, जितनी देर सुनते हो उतनी देर तो दुनिया अलग होती है, बाद में सब अपने रंग में रंग जाते हैं, इसलिए गड़बड़ हो जाता है। जब जागो तभी सवेरा, जीवन का कोई ठिकाना नहीं है, इसलिए शक्ति और परिस्थिति के अनुरूप आगे बढ़ने का काम तो होना ही चाहिए। आप लोग धर्म के क्षेत्र में हो, थोड़ा देखो, पचास बरस, चालीस बरस, तीस बरस, बीस बरस, पंद्रह बरस, दस बरस से धर्म कर रहे हो, पर हो जहाँ के तहाँ सब एल के जी में हो कि यू के जी में भी आए हो? कहाँ? कहीं तो अभी भी एल के जी में ही है। अरे भाई ऊपर तो उठो, आगे तो बढ़ो, कल्याण कैसे होगा? विनय कुमार पथिक एक बड़े गीतकार हुए, उनका एक बड़ा प्रसिद्ध गीत था, कैसे हो कल्याण की करनी काली है, क्यों कर हो भुगतान की हुंडी जाली है, है ना? कैसे होगा कल्याण? ये सवाल अपने मन से पूछो। चित्त की दिशा को मोड़ो। अभी तो तुम लोगों की कहानी ये है, त्याग तप की बात तो जाने दीजिए, अब तो व्यसन और बुराइयां हावी होने लगी है।
शराब जैसी चीज़ें अब आम होने लगी है। रात्रि भोजन अगर छोड़ने की बात आ जाए तो पहाड़ बन गया है। उम्र दराज लोग भी उनसे विमुख नहीं हो पा रहे हैं। कहाँ क्या करोगे तुम लोग? खाते खाते ही निकल गई सारी जिंदगी, भोजा धोते ही निकल गई सारी जिंदगी। एक दिन तुम्हारी कहानी खत्म होगी और तुम जहां के तहां रहोगे। वो आदर्श तुम्हारे जीवन में प्रकट होना चाहिए, कहां खो गया? क्यों नहीं है वो? सब चलता है, सब चलता है। ये कह कह कर तुम सब अपना संसार बढ़ा रहे हो। भीतर और बाहर का त्याग होना चाहिए। चित्त की निर्मलता और शुद्धि का उपक्रम निरंतर चलते रहना चाहिए। ये घटेगा तभी तुम अपने जीवन में कुछ हासिल कर सकोगे, अन्यथा कुछ भी हाथ आने वाला नहीं है। तो ये आज का ये तप कल्याण है। मन बनाइए, हम भगवान के मार्ग पर चलेंगे। कुछ नहीं कर सकते हैं तो भगवान के सच्चे और पक्के अनुयायी तो बने। जैन कुल में जन्म लेकर जैन तो कहला गए, पर जैनत्व है ये देखो। और जैनत्व को अपनाना किसकी जिम्मेदारी है? किसकी जिम्मेदारी है? जैन की या जो जैन नहीं है उनकी? अपने अंदर झांक के देखो कि मैं जैनत्व की कसौटी पर कितना खरा हूं। बातें तो बड़ी बड़ी कर देते हैं, पर आचरण कहाँ है? इस पंच कल्याण को आप सब अपने जीवन का टर्निंग पॉइंट बनाइए, सोचिए और एक तय कर लीजिए कि अब मैं अपने जीवन की दिशा बदलूंगा, अपनी जीवन शैली को परिवर्तित करूंगा। अभी तक जैसे जी रहा था उस तरीके से जीने की जगह अब नए तरीके से जीऊंगा और अपने जीवन का पथ प्रशस्त करूंगा। ये संकल्प अगर मन में आ गया, जीवन का काया पलट हो जाए, फिर कोई कठिनाई नहीं। लेकिन मोह भाव इतना प्रगाढ़ है कि बातें समझ में ही नहीं आती। थोड़ी देर के लिए हो जाए तो हो जाए, और बाकी बातें करा लो। अब हमको ये करना, हमको वो करना। धर्म के बारे में उपदेश तो आप लोग बहुत अच्छा दे लेते हो, किसी से बोल दो तो ये बताओगे ये करना चाहिए वो करना चाहिए, पर करने की बात हो तो टाल मटोल से कुछ नहीं होगा। जीवन को आगे बढ़ाने के लिए हमें संकल्पित और सन्नद्ध होने की ज़रूरत है। इस जीवन का कोई ठिकाना नहीं, बहानेबाजी तो हम बनाते ही रहते हैं, उससे क्या होगा। दो मित्र थे, दोनों एक दूसरे की दिनचर्या के बारे में चर्चा कर रहे थे। एक ने कहा कि मैं सुबह पाँच बजे उठता हूँ, नित्य क्रियाओं से निवृत्त होता हूँ, थोड़ी देर प्रभु का स्मरण करता हूँ, फिर उसके बाद योग प्राणायाम करता हूँ और फिर अपने स्नान ध्यान आदि से निवृत्त होकर भगवान के मंदिर जाता हूँ, आता हूँ, थोड़ा समाचार पढ़ता हूँ, सुनता हूँ, उसके बाद नाश्ता करके ठीक साढ़े नौ बजे मैं अपने दफ्तर चला जाता हूँ। रात के आठ बजे आता हूँ, थोड़ा आराम करता हूँ, नहाने धोने के बाद खाना पीना करता हूँ और रात के ग्यारह बजे न्यूज़ देखकर सो जाता हूँ। बोला तुम बड़े आलसी हो, पाँच बजे को उठने का समय है और तुम दिन भर गोरख धंधे में लगे रहते हो। मेरा सुनो। बोले तुम क्या करते हो? मैं चार बजे उठता हूँ, ब्रह्म मुहूर्त में, ऋषि मुनियों के उठने का समय है। उठते ही नित्य क्रियाओं से निवृत्त होता हूँ और नित्य क्रियाओं से निवृत्त होकर के मैं प्रार्थना करता हूँ, ध्यान करता हूँ और उसके उपरांत मैं सबसे पहले पूजा करता हूँ, बच्चों को कुछ पढ़ाता हूँ और पढ़ाने के बाद फिर अपना नाश्ता करके बच्चों को स्कूल छोड़ने जाता हूँ। स्कूल छोड़ करके आता हूँ, मंदिर भी जाता हूँ, भगवान की पूजा करता हूँ, फिर ठीक दस बजे भोजन करके अपने दफ्तर के लिए निकल आता हूँ और शाम को पाँच बजे वापस घर आ जाता हूँ। आते ही मैं सूर्यास्त से पूर्व भोजन करता हूँ। भोजन करने के बाद बच्चों के साथ थोड़ी देर खेलता हूँ, फिर घर में सब लोग मिलकर के स्वाध्याय करते हैं, प्रवचन सुनते हैं और ठीक दस बजे मैं सो जाता हूँ। सामने वाला बड़ा प्रभावित हुआ, बोला गजब, आपकी दिनचर्या तो बहुत अच्छी है, ऐसा आप कब से कर रहे हैं? आपकी दिनचर्या तो बहुत अच्छी है, ऐसा आप कब से कर रहे हैं? उसने कहा कल से स्टार्ट करने का इरादा है, कल से शुरू करने का इरादा है, अभी कर नहीं रहे हैं। ये हाल तुम लोगों के हैं कि कल से कर लेंगे, वो कल कभी नहीं आएगा और ज़िंदगी जहाँ की तहाँ रह जाएगी। इससे पहले कि हमारे जीवन में एक क्रम आए, अपने जीवन में व्यापक बदलाव घटित कर देने का प्रयत्न करना चाहिए। अपने जीवन को तप के मार्ग में लगाना है, तपस्वी के मार्ग में लगाना है। तप, तपस्या और तपस्वी को अपने जीवन का आदर्श बनाने वाला व्यक्ति कभी संसार में भटक नहीं सकता। वो भोगवाद में नहीं रमेगा। उसके जीवन में त्याग और वैराग्य के संस्कार अपने आप उमड़ेंगे और उसी के बल पर अपने जीवन का कल्याण हो सकेगा। समय आप सबका हो गया है, आज यहीं पर विराम। आज तो मध्याह्न में भी पुनः कार्यक्रम है, तप कल्याणक की विशेष चर्चाएँ मध्याह्न के समय आप सबको बताई जाएगी। यहीं पर विराम। बोलिए परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज।